असलाम लेकॉम, वेलकम टो लाइवली कुकिंग, आज हम बनाएंगे चॉकलेट केक, वो भी बिना ओवन के और बिना हैंड बीटर के और बिना अंडे के, यह निके बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी तरीके से आज मैं आपको चॉकलेट केक बनाना से खाऊंगी, जिसमें अंडे का इस्तिमाल नहीं होगा, यह आप लोगों की ही रिक्वेस्ट पर आज मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मोईस्ट अंदर से केक आज हमारा त्यार होगा, यह आप देख सकती हैं कि कितना जबरदस्त केक है, तो आज यह हम इ कही का मीथा पसद हो तो आप कम भी शामिर कर सकती हैं, यहीं कि तीन चोताई टाई कब, अब हम इसांच में वनिला ऐसेंस शामिल करेंगे, तो एट करेंगे एड्य करोंगी, यह थीड्यक है यह हम इसांच में एड्ट कर एड्ट कप, कंडेंस मिल्क की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और अगर आप इसमें कंडेंस मिल्क एट नहीं करना चाहते तो आप इसमें थिक योगर्ट जो के नैसले वाला थिक योगर्ट होता है यहां पर यह वाला मिलता है मीठा वाला तो आप इसमें एड कर सकती है लेकिन याद रखें कि योगर्ट रूम टेंपराचर पर होना चाहिए और अगर आप दोनों में से कोई भी चीज एड नहीं करना चाहती तो आप इसे यह मिक्स करके इसमें मजीद एडिशन कर सकती है यह मिक्सर हमने इसी तरह मिक्स कर लिया है अब हम इसमें ड्रह अंगरें तरह गले एाट करेंगे अधर अधर अंगरेंगरेंड रियांस पर हमें अल क्परस फ्लॉर यानि के मैधा चाहिएً मbuat starter कंवी कप जिसमें से एक ale शिमाण चंबोपन अल्गें की यह चाने का चमछ मैंने भटा रीजा था मोला करो करणे कि औरु मिस उद्अ कॉड़िया पॉडर शॉरम डालेंगे 1 T-sp alright डार्क कोको पाउडर हम इसमें एट करेंगे आधा कप बेकिंग सोडा हम इसमें शामिल करेंगे एक चोताई चमच चाय का चमच और साथ ही हम नमक भी इसमें एक चोताई चाय का चमच एट करेंगे अब हम इन सारी चीजों को अच्छे से सिफ्ट करेंगे एक चीज जो मजीद मैं इसमें शामिल करूंगी जो इसके टेस्ट और फ्लेवर को मजीद इन्हेंस करेगा वो है इंस्टेंट कॉफी वन टीस्पून हम इसमें इंस्टेंट कॉफी आड़ करेंगे दूद हम इसमें शामिल करेंगे एक कप दूद भी रूम टेंपरेचर पे होना चाहिए यानिके बहुत ज़्यादा ठंडा या बहुत ज़्यादा गर्मी होना चाहिए एक कब दूद शामिल करके हम इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरह से हमने इसे तक्रीबन 3-4 मिनिट मिक्स करते जाना है तके ये लम्स फ्री मिक्सर त्यार हो जाए ये आप देख सकती है स्मूद सा मिक्सर हमारा त्यार है मिक्सर की कॉंसिस्टेंसी ये होनी चाहिए जैसा कि आप देख सकती है बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं और बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं यह consistency हमारी mixer की होनी चाहिए तो mixer हमारा ready है अब हम इसे एक केक टिन में डालेंगे केक का टिन में already prepare कर चुकी हूँ इसमें butter paper लगा चुकी हूँ और इसके उपर में oil और oil या butter जो भी आप लगाना चाहें लगा लें और इसमें हम mixer को डालेंगे mixer को हम इस तरह करके mix करेंगे ताके इसमें जो air bubbles हों वो सारे से escape हो जाए या फिर आप इसे टेप भी कर सकती है यानि कि हलका सा इस तरह करके हिला सकती है अब हम इसे preheated पतीले में bake करेंगे पतीले को already मैंने 20 मिनट के लिए preheat कर लिया है लो हीट पर हमने पतीले को 20 मिनट के लिए नमक डाल कर और इस तरह करके को इस्टाइन रखके हमने preheat कर लेना है धकन धकर और अगर आप इसे ओन में bake करना चाहती है तो आप इसे 180 डिग्री पर पहले से ओन को preheat कर लें 20 मिनट के लिए और इस तरह करके हम कोई भी बॉल या फिर अलमूनियम का फॉयल कप बनाएंगे जो रेडिमेंट मिलता है भी ले सकती है और इसमें थोड़ा सा पानी हम शामिल करेंगे और साइट पर इसके यह रखेंगे इससे यह होगा कि केक हमारा बिलकुल सही बनेगा उपर से मिनट तक तीस मिनट से पहले आपने इसका धकर नहीं कोलना और यह आप देख सकती है यह इसका टेंपरेचर इसका इसकी हीट होनी चाहिए मेरा के 15 मिनट लगे है तूद पे किया पर कोई भी वोटन स्क्यूर हम बीच में इंसर्ट करके देख लेंगे क्लीन निकल आए तो केक को हम निकाल कर साइट पे रखेंगे और अच्छी तरह से ठंडा होने के बाद हम इसे केक टिन में से निकाल लेंगे चुरी की मदद से हम साइट को इस तरह सक्रेप करेंगे और इसके बाद हम इस केक टिन को ओपन करेंगे जो बटर पेपर मैंने लगाया था उसको हम रिमूव कर लेंगे अगर आपके बटर पेपर ना हो तो आप कोई भी कागज लेकर उसे ऑईल में अच्छी तरह से डिबो कर न चोड़ ले और इसके बाद इसे आप बटर पेपर के तौर पर यूज़ कर सकती है तो यह केक हमारा रेडी है अब हमें अच्छी तरह से ठंडा क्यों विपिंग क्रीम चाहिए दो का यह विपिंग क्रीम मैं अलुरी आप लोगं को बता चुके हैं और समय, कमसे काव आप इसे 15-20 मिनट फ्रेज में रख लें अगर आप चाहें तो आप इसके नीचे बर्स भी रख सकती हैं अगर गर्मियों का मौसम हैं तो हमेशा नोन डेरी विपिंग क्रीम यूज़ करें बहुत ही जबरतस उसका रेजल्ट आता है और इसमें चीनी डालने की भी ज़रुवत नहीं है मैं डेरी वाले यूज़ करी हूँ इसलिए मैं इसमें चीनी शामिल करूँगी दो मेंट के लिए मैं इसे विप करूँगी जो बेकिंग में बिलकुल न्यू है तो उनके लिए नोन डेरी बेस्ट रहेगी अब मैं इसमें पिसीवी चीनी या फिर बेस्ट है कि आप इसमें तीन से चार मिनट हम इसे बीट करेंगे, हाई स्पीड पर और इसके बाद हम इसमें डार्क कोको पाउडर में लाएंगे कोको पाउडर का दिस्क्रिप्शन भी मैं आप लोग को दे चुकी हूँ तो इसमें जो चीजें मैंने यूज़ की हैं वो मैं आल्रेड़े आपको बता चुकी हूँ उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी अब हम इसे अच्छी तरह से बीट करेंगे हाई स्पीड पर ताकि इसकी जो स्टिफ्ट पेक्स हैं यहनिके जो क्रीम है वो हमारे स्टिफ हो जाए और यह आप देख सकती है कि क्रीम हमारी त्यार है अब हमें से साइट पर रखेंगे केक को हम बीच में से कट करेंगे दो हिस्सों में है है ही मत देख सकती है यह Vatican है आप कोकटेल जो होते हैं आप ड्यविटर होँ अगर रखेंगे लगा नहीं है तो हम इसके डरा मिल्क होता है इनी के दूध होता तो आप वह भी गालिक की तोसब करकाश्तों है ॵ TIME में अब इसके उपर विप हिएंगे जो कहांगो, उस्प्रूर्वेम की ती ट्रूम कोते हैं। कम या ज्यादा आप अपनी मर्जी के हिसाब से लगा सकती है। जितनी आपको पसंद हो तो आप उतनी ही लगा लें और इसके उपर हम जो कॉक्टेल है वो डालेंगे यह भी आपको पसंद हो तो आप डाल सकती है नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकती है और इसकी जगह आप चॉकलेट चंग्स भी इसमें एड कर सकती हैンチरी चॉकलेट चॉकलेट चिप्स जो भी आपको पसंद हो तो हाप वह भी इसमें ऑड कर सकती हैं और पतवे इसके ओपर आप से रख सकती हैं अब मैं इसके ऊपर फाइनल लेयर लगाएंगे भूआ के उपर भी अम इसी तरह जूस पहले लगाएंगे और जूस लगा लेने के बाद हम इसके ऊपर जो whipped cream है वह हम लगाएंगे अच्छी तरह से ऊपर से उस साइड से हमने से cover कर लेना है थोड़ी से क्रीम आपने फोर इह साइड करव लेना है ताकि बाद में इसके लिए हमें एक चॉकलेट बार चाहिए मैं यहां पर सेमी स्वीट चॉकलेट बार यूज़ करें हुआ हर्शीज का जिसे मैं तोड़कर एक बॉल में डालोंगी चॉप करकी तक्रीबन एक कप बनेगा अब हम इसमें आधा कप गरम की हुई विपिंग क्रीम शामिल करेंगे अच्छी तरह से आप इसे स्टो टॉप पर यहनिके चूले फरी आप इसे गरम कर लें अगर आपके पास माइक्रोवेव है तो आप एक मिनट के लिए इसे माइक्रोवेव में भी गरम कर सकती है अब हम इसमें गरम क्रीम डालेंगे और इसे अब हम 30-40 शेकंड के लिए ऐसी छोड़ देंगे और इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अच्छी तरह से आपने इसे मिक्स कर लेना है और जब मिक्स हो जए तो चौकलेट गराश हमारी त्यार है अगर आप चाहें तो आप इसे चलनी में डाल कर चान भी सकती हैं तो बहुत ही स्मूथ और बहुत ही शाइनी हमारा चॉकलेट गैनाश त्यार होगा तो यह त्यार है अब हम इसे साइट पर रखेंगे तक यह अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तक्रीबन 15-20 मिनट तक यह पर आप चाहें तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकती हैं अच्छी तरह से ठंडा गैनाश चॉकलेट गैनाश हम इसके उपर पोर करेंगे चाहें तो आ आप इस तरह पूरे केक को कवर कर लें या फिर अगर आप साइट पर डालना चाहते हैं तो आप साइट पे भी डाल कर इससे सर्फ कर सकती हैं अब आप इसे अपनी मर्जी से डेक्रेट कर लें जो विपिंग क्रीम मैंने बचा की रखी ती उसे मैं इसे डेक्रेट कर रही हूँ साइड से और उबर से क्रीम की जब आप लगाना चाहती है तो वो आप अपने मर्जी से लगा सकती है तो यह मैंने केक को डेक्रेट कर लिया है थोड़ से मैं इसके उपर स्ट्राबरीज लगाऊंगी स्ट्राबरीज को मैंने चॉकलेट में डिट किया है और इसके उपर वाइड चॉकलेट मैंने लगाया हुआ है तो यह चॉकलेट केग बहुत ही सॉफ्ट बहुत ही मॉइस्ट और एगलेस विदाउट ओवन अत्यार है अच्छी तरह से ठंडा करके सर्फ करें कम से कम तीन से चार घंडे के लिए आप इसे फ्रिज में रख दें और इसके बाद आप इसे सर्फ करें यहां पर मैं आपको कट करके दिखाऊं मैं न्डरसे ये कैसा बना है क्योंकि आप इसे बहुत से लोग मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं जो भी चीज बनाए ट्राइ करेंगे और आप इसे बनाईए ट्राइ कीजिए मुझे फीडबेक जरूर दीजिए मेरी रेसिपी इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मुझे दूओं में याद रखिए अगली रेसिपी तक अल्ला हाफिज